अब नुसरत, पहले दिन आप पार्लियामेंट में शपथ लेने पहुंची, गले में मंगलसूत्र और मांग में सिंदूर, हाथ में चूड़ियां, तो उलेमा तो नाराज हो गई होंगे।
<laughs> सर देखिए बात ऐसा है, पहले तो मैं ये बता दूं कि आ, किसी कटघरे में बैठकर इतनी आ, आ, मतलब इतना गर्व महसूस कभी नहीं हुआ जितना आज हो रहा है। कटघरे में हम ज़रूर हैं, but I think this is a matter of honour. मैंने किसी को नाराज़ करने के लिए आ, कोई स्टेप नहीं लिया है। आ, जिस तरह से मेरी पढ़ाई हुई है, मेरी परवरिश हुई है, मुझे यही सिखाया गया है कि पहले मैं I am an Indian first, पहले मैं सबसे पहले मैं एक इंडियन हूँ and I respect all religions like every Indian woman. मुझे भी सारा इंडियन uh, कल्चर को अच्छे से एम्ब्रेस करना था, तो मुझे बिल्कुल भी नहीं लगा एक बार के लिए भी कि uh, मैंने कुछ गलत किया है uh, किसी और रिलीजन को सम्मान देने uh, देकर, because I genuinely feel that it's high time we start you know adopting all new Indian cultures.
लेकिन जो हमारे मौलाना हैं, उलेमाज हैं, उन्हें आपकी शादी बिल्कुल पसंद नहीं आई। उन्होंने कहा कि एक मुस्लिम लड़की ने एक जैन लड़के से शादी की तो बिल्कुल गैर इस्लामिक है।
सर ज़िंदगी तो मुझे निभानी है, रहूँगी मैं किसी के साथ पूरी ज़िंदगी, तो मेरे अलावा मुझे नहीं लगता और किसी को आ, मेरे लिए you know life partner choose करने का कोई अधिकार है, क्योंकि this is my life, life long ज़िंदगी मुझे निभानी है। तो ऑब्वियसली uh, मैं किसी को अपसेट नहीं करना चाहती। मैं हर रिलीजन को सम्मान करती हूँ। मैं बड़ी हुई हूँ uh, हदीस और कुरान पढ़ के, और uh, मेरे घर में uh, मुझे बहुत गर्व महसूस होता है बोलते हुए कि मैंने भगवद गीता भी पढ़ा हुआ है और मैंने बाइबल भी पढ़ा हुआ है। तो सर ये जो इतनी सारी बातें हो रही थी, रिलीजियस बातें मुझे लेकर, आ, मैंने कॉन्वेंट में पढ़ाई की है और हमारे स्कूल में हर धर्म के you know students होते थे, हर धर्म के। तो हम लोग असेंबली के लाइन में, I am sure मैं भी, भी एग्री करेगी, जब हम लोग असेंबली के लाइन में होते थे तो हम लोग सारे प्रेयर्स बोलते थे जिसमें हम लोग जीसस क्राइस्ट को याद करते थे हर दम। तो वहाँ पे अगर मैं in the name of the Father God and Son बोल के अगर ऐसे करती थी तो इस उस टाइम तो किसी ने मुझे प्रश्न नहीं किया। Nobody questioned any of the students that आप कॉन्वेंट में पढ़ते तो आप प्रेयर्स क्यों बोल रहे हैं। तो इस अभी uh, मुद्दा uh, अलग हो गया है, अभी बहुत सारी अलग अलग बातें हो रही है। I think sir थोड़ा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा बिटवीन मोनोथिज्म एंड पॉलीथिज्म।
मिमी, आप पर भी इल्ज़ाम लग रहे हैं, ये आप हिंदू हैं, आपके दोस्त मुस्लिम हैं और ये सारा सार आपका है सिखाया हुआ।
क्या?
हाँ जी। <laughs> ऐसा तो मुझे पता नहीं था, बट
नहीं बताओ, सच बताओ।
ऐसा तो मुझे पता नहीं था, बट uh, मैं यही बोलूँगी सर, जो I am proud to have a friend like her and हमने कई सारी फिल्में भी एक साथ की हैं, मैं उसे बहुत दिनों से जानती हूँ एंड uh, रेस्ट
और मैं इसे बहुत प्यार करती हूँ। <laughs>
अब देखिए जो देवबंद के मौलवी हैं वो ये कहते हैं ये एक्ट्रेसेस हैं, किसी की नहीं सुनती हैं। उन्होंने कहा कि ये इनका लिबास गैर इस्लामिक, नुसरत की शादी गैर इस्लामिक, तो नुसरत ही इस्लामिक नहीं रही अब।
हम्म। सर इस्लाम तो मेरा रिलीजन है जो मैंने अपने आ, आ, पापा से, अपने फैमिली से मैंने पाया है और रिलीजन मैंने हरदम यही बोला है सर, रिलीजन ना दिल से होती है। मेरे पापा ने भी मुझे यही सिखाया है। मेरे पापा हाजी साहब है, तो मैंने बहुत सारे, मैंने ट्रोल जब हुई मैं शादी के बाद तो लोग बोले हाजी की बेटी हो के, हाजी साहब की बेटी हो के इस किस तरह का ये बर्ताव आपने कर दिया कि आपने एक गैर मुसलमान लड़के से आपने शादी कर लिया। तो लव हैज़ नो लैंग्वेज, पता नहीं समझ ही नहीं पा रहे लोग, मैं कैसे समझाऊँ, अब समझाऊँ कैसे। आ, तो थोड़ी सी चेंज की ज़रूरत है जो कि इनिशिएट मैंने ले लिया है, बाकी आवाम ने भी आ, साथ दिया है। I hope someday people start thinking the way today's new age India is thinking.
आप कह रहे हैं कि जो मौलाना उलेमा है वो भी थोड़ा मोहब्बत का पाठ सीखें।
सर मोहब्बत का पार्ट अगर, सर मोहब्बत का पार्ट अगर नहीं सीखे तो कहीं के पंडित कहीं के मौलाना नहीं है। सर मोहब्बत का पार्ट तो बहुत इंपॉर्टेंट है, सबको पढ़ना होगा।
एक मिमी, आप दोनों ने फिल्म की थी क्रिस क्रॉस, जिसमें एक ने मुस्लिम लड़की का और एक ने हिंदू लड़की का रोल किया था, उसका भी जिक्र आ रहा है कि आपने वहीं से असर डालना शुरू कर दिया था।
जी जी जी। सर मैंने ऐसी भी फिल्म की है जहाँ पे मैं मुसलमान हूँ और मेरा हीरो हिंदू है, तो उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे सब लोग?
देखिए ये भी तो थोड़ा छेड़ती है ना, उन्होंने शादी पर कहा, मंगलसूत्र पर कहा, उसके बाद ये जगन्नाथ यात्रा में चली गई रथ को धक्का लगाने के लिए, और वहां आपने मंगल आरती की।
तो सर क्या होता है? हाँ, क्योंकि आ, मुझ मैं आ, उन लोगों के पास शायद इन्फॉर्मेशन सही नहीं है, मुझे बहुत पहले ट्रोल हो जाना चाहिए था, क्योंकि जब मैं पॉलिटिक्स में नहीं भी आई थी तो भी हमारे वहाँ पे जो उल्टा रथ होता है तो मैं मायापुर में जाके वहाँ पे रथ टानती थी। तो एक बार ये भी न्यूज़ आई थी कि उस टाइम मेरी शादी भी नहीं हुई थी, तो उन लोगों ने कहा था कि नुसरत ने अपना धर्म परिवर्तन कर दिया। तो ये उनकी सोच है और वो इल्ज़ाम मेरे पे ज़्यादा लगाते हैं। तो I genuinely feel कि रिलीजन जो है वो दिल से होना चाहिए, दिमाग से नहीं। दिमाग क्यों लगाते हैं हर जगह समझ नहीं आती है, मतलब थोड़ा दिल लगाए तो मज़ा आएगा।
देखिए बरेली मसलक के उलेमा हैं मुफ्ती मोहम्मद गुलाम रज़वी, उन्होंने कहा नुसरत ने मज़हब इस्लाम के दायरे को पार कर लिया है, इसलिए उसे इस्लाम से खारिज किया जाता है।
सर आ, किसी को हक नहीं है कि ये कहे कि मुझसे मेरा धर्म छीन लिया जाए या मुझसे मेरा ईमान छीन लिया जाए। आ, अगर मैं अल्लाह ताला के साथ फ़ोन पे डायरेक्ट कांटेक्ट पे नहीं हूँ तो I am hoping कि और कोई भी नहीं है। तो इसीलिए आ, कोई किसी का मज़हब नहीं छीन सकता। मज़हब ईमान की बात है और मेरा ईमान पक्का है, और मांग में सिंदूर लगाने से और गले में मंगलसूत्र पहनने से मेरा ईमान नहीं डगमगाता है, ये आ, मैं उन्हें कह देना चाहती हूँ।
वो ये कहने कि अगर वापस मुसलमान बनना है, वापस इस्लामिक बनना है तो तौबा करनी होगी।
सर मैं तौबा करती हूँ ऐसे ऐसे चीज़ों से जो मुझे लगता है कि जो उनके लिए शिर्क है वो मेरे लिए शिर्क नहीं है, और जो जिस तरह की बातें और सोच वो रखते हैं वो आज की दुनिया के लिए, आज की आ, मतलब क्या बोलूँ कि इंसानियत के लिए वो शिर्क हो गई है सर। तो जो इंसानियत के लिए शिर्क है मैं तो उसके साथ नहीं रह सकती सर, और मेरा धर्म मेरे अंदर है।
बहुत कुछ कहा गया सोशल मीडिया में, मौलानाओं ने, उलेमाओं ने, कुछ लोगों ने ये भी कहा कि फिल्मों में काम करना ही गैर इस्लामिक है, इस्लाम इजाज़त नहीं देता फिल्मों में काम करने की।
तो I think कुछ दिन बाद ये बोलेंगे कि आपके घर में जो खाना पकाने आ रही है वो अगर मुसलमान नहीं हो तो फिर आपका खाना खाना भी बहुत बड़ा जुर्म हो जाएगा। तो <laughs> लोग तो कहेंगे सर, वो तो कहते रहते हैं।
कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, ये तो बहुत बड़ी फेमस सॉन्ग है।
ज़ायरा वसीम का आपने नाम सुना होगा, दंगल की बड़ी एक्ट्रेस, बहुत पॉपुलर हुई, उन्होंने भी फिल्मों से तौबा कर ली ये कह के कि ये मेरे और मेरे इस्लाम के बीच में आती हैं।
देखिए सर, वो एक she is a different individual, उनके बारे में उनका काम हमें सब, हम मुझे लगता है मेरे सारे दोस्तों को भी यहाँ अच्छा लगा, हमें भी अच्छा लगा, बट ये उनका डिसीजन है, इसके बारे में तो हम कुछ नहीं कह सकते, but we will say this thing, वो जब तक स्क्रीन में आई हमें बहुत अच्छा लगा।
करेक्ट, I totally agree. बहुत अच्छी अभिनेत्री थी and in this young age बहुत नाम कर लिया था उन्होंने, और और भी उन्हें अगर स्क्रीन में देखते तो और और अच्छा लगता हमें, हमें क्यों पूरे uh, इंडिया को बहुत अच्छा लगता, but it was completely her personal choice and decision, तो उस पर हम कमेंट नहीं करते।
नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि बेहतरीन एक्ट्रेस हैं और उनको और ज़्यादा काम करते तो और लोगों को और अच्छा लगता। आ, लेकिन आपको कहीं ये नहीं किसी ने बताया कि आ, इस्लाम में क्या लिखा है, फिल्मों में काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए?
सर जहाँ तक मैंने हदीस भी पढ़ा हुआ है, मैंने कुरान भी पढ़ा हुआ है, कुछ नॉर्म्स होते हैं सर, पर सब कुछ Islam also speaks of only peace and only love, और इस तरह की बातें से ना सिर्फ हेट्रेड ब्रीड होती है सर। और uh, इतने रूल्स एंड रेगुलेशन जो होते हैं, आज अगर मैं फिल्में नहीं करती तो uh, मैं अपने परिवार को कैसे खिलाती, मैं खुद क्या खाती। I am good at this job, so I am working in films, और ये मेरा कंप्लीट चॉइस है कि मैं अब फिल्मों में मैं काम करती हूँ और ये मेरा प्रोफेशन है। और प्रोफेशन को uh, मतलब हम हमारे यहाँ पे यही सिखाया गया that work is worship, तो uh, उस तरह की डेडिकेशन और फोकस रहनी चाहिए हर चीज़ में। अगर रिलीजन को अपने प्रोफेशन से मिलाएंगे या इन टुडेज टाइम रिलीजन को अगर पॉलिटिक्स से मिलाएंगे तो फिर सर आगे कैसे बढ़ेंगे, हम तो यहीं अटक गए।
तो आपको ये लगता है कि आप दोनों पर ये ज़्यादा फोकस इसलिए हो रहा है क्योंकि आप इलेक्शन लड़ी, चुनाव जीत गई, साढ़े तीन लाख वोटों से आप जीती, तीन लाख वोट से आप जीती, इतनी कम उम्र में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन गई, तो थोड़ा हमला तो होगा।
सर देखिए, जिस दिन मेरा कैंडिडेचर डिक्लेयर हुआ था तो उस दिन मैं जीन्स और टी शर्ट पहन के, जैसे नॉर्मल थी, जीन्स और टी शर्ट पहन के मैं गई थी, आ, आ, तो मुझे कहा गया था जीन्स और टी शर्ट मत पहनो, तुम्हारा वोट कम जाएगा। तो मैं मैं तुरंत घर गई, मैं मैंने बोला ऐसी तो मुझे आइडिया नहीं था, पर जो लोग कहने लगे मैंने वही माना। फिर मैंने आ, सलवार पहना, फिर मैं गई, फिर दो तीन दिन हो गए, फिर मैंने सोचा ठीक है अभी पहन लेती हूँ मैं जीन्स टी शर्ट। फिर गई, फिर लोगों ने कहा no you can not do this, तुम ऐसा नहीं कर सकती because इससे वोट कम जाएगा। कहीं भी मैंने कुछ भी किया, मैंने कुछ भी कहा, मैं कुछ कहना चाहती थी, मैं कुछ पहनना चाहती थी, तो लोगों ने हमेशा यही कहा कि वोट कम जाएगा। मैं यही सोचना चाहती हूँ सर, यही मैं बोलना चाहती हूँ कि जब मैंने फिल्म किया तब मैं हिंदू भी बनी, मुसलमान भी बनी, क्रिश्चियन भी बनी, तब मैंने जीन्स भी पहना, साड़ी भी पहनी, सलवार भी पहनी, तब तब हर एक लोगों ने सराहा, प्यार किया। बट आज मैं कुछ भी करती हूँ, मैं अगर इंस्टाग्राम पे अपने कमेंट्स पढ़ पढ़ती हूँ तो उसमें हेटरेड, उसमें अब्यूज़मेंट, उसमें ये सब ही ज़्यादा है। पता नहीं पता नहीं मुझ में ऐसी क्या चेंज आ गई जो लोग इतने जजमेंटल हो गए। मैं ये जानना चाहती हूँ सबसे।
इसका तो जवाब आपको उलेमा देंगे, मौलाना देंगे और जो ट्रोल करते हैं वो देंगे। और लेकिन आपकी खुशी इस बात पे होनी चाहिए कि देश की जनता आपके साथ है,
जी जी।
बिल्कुल।
लोग आपके साथ हैं। आप में से जो लोग सवाल पूछना चाहते हैं,
एक रोल मॉडल की तरह आप हमारे लिए हैं, तो आपके लिए मैं एक थोड़ा सा शेर भी कहना चाहूँगा।
Thank you.
पोटी पड़ी पड़ी जगमुआ पंडित भैया न कोई, ढाई आकर प्रेम का पड़े सो पंडित होए।
के बड़े सो पंडित होए। माशाअल्लाह, thank you.
मैम आ, मैं ये बताना चाहूँगा कि जिस एरिया से मैं भी बिलोंग करता हूँ, आसपास में ऐसा माहौल क्रिएट कर दिया गया है कि हिंदू मुस्लिम, ये जो आजकल मॉब लिंचिंग की भी घटनाएं घटनाएं हो रही है, तो इस पर आपकी क्या राय होगी?
रिलीजन और पॉलिटिक्स को हरदम अलग रहना चाहिए, हरदम। आज आप कभी भी किसी को इम्पोज नहीं कर सकते किसी के ऊपर कि आप ये धर्म चुनो और आप ये खा लो और आप वो मत खाओ और आप ये मत करो। सबको अधिकार है, being an Indian they all have the rights, equal rights to make their own choices. तो ऑब्वियसली uh, ये गलत है और uh, इंशाल्लाह someday we will bring about a change, it's matter of time, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। अच्छा, हमेशा पॉजिटिव सोचिए और एक न्यू इंडिया की तरफ सोचिए।
एक व्यूअर ने एक शेर लिख के भेजा है मुझे, उन्होंने कहा कि ये आप ज़रूर कहना कि ए खुदा तेरी मोहब्बत को फना कौन करेगा, ए खुदा तेरी मोहब्बत को फना कौन करेगा, अगर सभी बंदे नेक होंगे तो गुनाह कौन करेगा।
वाह,
देखिए, आप बहुत शिकायत करते हैं सोशल मीडिया पर, ये लिख रहे हैं वो लिख रहे हैं, लेकिन आप जब पार्लियामेंट में जीन्स पहन के जाएंगी, टी शर्ट पहन के जाएंगी, पहले दिन जैसा कभी किसी ने देखा नहीं किसी एमपी को, फिर सेल्फी भी खिंचाएंगी, उसको पोस्ट भी करेंगी, कमेंट भी करेंगी, तो लोग तो कुछ कहेंगे।
क्यों?
<laughs> पर आ, मैं एक चीज़ मेरे सब फ्रेंड से पूछना चाहूँगी। हम लोग जब गए पार्लियामेंट में जीन्स और टी शर्ट पहन के खुशी खुशी अपना फर्स्ट टाइम एमपी कार्ड बनाया और बहुत गर्व के साथ वो पिक्चर पोस्ट किया, उसमें आप आप लोगों को कैसा लगा वो पिक्चर देख के?
बढ़िया था ना
Sir the answer is
जो जिन्होंने लिखा उन्होंने कहा कि मैडम ये फिल्म का सेट नहीं है, ये पार्लियामेंट है।
जी। आ,
सर। मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर आज कोई आ, पहली बार अपने you know office जाता है, फर्स्ट टाइम ऑफिस जा रहा है, उनकी नई नई नौकरी लगी है, तो ऑफिस में जाके भी तो ऑफिस के कलीग के साथ वो फ़ोटो पोस्ट करते हैं या ऑफिस के नए ऑफिस के केबिन में बैठ के वो फ़ोटो पोस्ट करते हैं, तब तो कोई सवालात नहीं उठती है।
देखिए sir, somebody has to bring the change and और कहीं पे ये लिखा हुआ नहीं है कि आप जीन्स और एक प्रॉपर वाइट शर्ट पहन के एंड स्नीकर्स पहन के पार्लियामेंट नहीं जा सकते।
और हम बहुत खुश थे जेन्युइनली सर, यहाँ से यहाँ तक ढके थे उसमें, मतलब
मैं ढके हुए से भी ज़्यादा कहीं पे लिखा हुआ नहीं था कि हम नहीं पहन सकते। मैं डायरेक्ट एयरपोर्ट से आई, फ्लाइट से उतरी और खुशी-खुशी अपना फर्स्ट टाइम एमपी कार्ड लेने चली गई। और जब मुझे मिला I was like oh my god, picture तो लेना बनता है। तो मैंने जब पिक्चर, मैं जब पिक्चर खिंचा रही थी तब मुझे ना लग, मैं because I am very active on social media, तो मुझे लगा, मैंने, मैंने मैनेजर को कहा ये पिक्चर ट्रोल होगा क्या? तो उसने कहा तुम, तुम हमेशा टेढ़ा सोचती हो। हमने ठीक है चलो खींच लेते हैं।
हाँ, एंड मेरा हाथ बढ़ के मैं, मैं भी गई बड़े बड़े खुशी से, एकदम दोनों एकदम फोटो वोटो खिंचाए और वहीं से पोस्ट कर दिया बिना सोचे कि क्या नतीजा होगा, पर उल्टा हो गया थोड़ा।
फिर but I think but I think this was nice, but at because sir वही सेम जीन्स और टी शर्ट पहन के जब एक लड़का पिक्चर खिंचाता है उसके बारे में कोई कुछ नहीं कहता, but at the same time जब एक लड़की पिक्चर खिंचाती है उसके बारे में सबको शर्मिंदगी होती है, उसके बारे में सब कहते हैं।
लेकिन मिमी आपकी भी थोड़ी आदत है ना छेड़छाड़ करने की सोशल मीडिया से। देखिए ये तस्वीर है जब चुनाव चल रहा था तो ये आपने रमादान में पूरा हिजाब पहन के बिल्कुल आ, मुस्लिम दिखते हुए,
सर जी सर, जी सर, इसके बारे में मैं ये बोलना चाहूँगी कि ये क्लिपिंग मेरे फिल्म की है, जिस जो एक सुपरहिट, सुपरहिट सॉन्ग है जिसका लाइक टेन मिलियन से ज़्यादा है।
प्यारी लग रही हूँ सर।
सबने उस फिल्म को पसंद किया, उस गाने को सुपरहिट किया, बट मैंने जब उस गाने की एक क्लिप लेके ईद में लगाई तब सबको चिढ़ हो गई। क्यों? ये, ये लॉजिक मेरे को कहीं समझ में नहीं आती।
पर ये गलत तो नहीं है ना सर, क्योंकि आज अगर देखें आप हर जगह आप देखेंगे पोस्टर्स, पॉलिटिकल पोस्टर्स भी आप देखेंगे, जब आ, कोई भी आ, फेस्टिवल होता है तो आ, हमारे पॉलिटिकल लीडर्स भी चारों तरफ all over India they you know they kind of respect the festival और सब साथ में मिलकर सेलिब्रेट करना चाहते हैं, तो उस लिबास में सम्मान देते हैं फेस्टिवल को और फेस्टिवल के सारे नॉर्म्स को। तो हम लोग भी वही करते हैं
असल में ममता बनर्जी भी ऐसे करती है ना इसलिए।
सर। इंस्पायर तो थोड़ा होना बनता है।
सर मैं एक्टर हूँ और मुझे बहुत सारे रोल करने, करने पड़ते हैं। ये जब मैंने फिल्म किया था ये सुपरहिट हो गया था, बट ये पिक्चर लोगों को पसंद नहीं आई, पता नहीं क्यों।
लेकिन इलेक्शन के वक्त पे होता है ना, जब आपके भी बहुत सारे वीडियोस, बहुत सारी तस्वीरें फिल्मों की, उनको भी काफ़ी पोस्टर्स पे लगाया गया था इलेक्शन के दौरान।
वो सारे खोज के निकाले, ढूंढ के निकाले, क्योंकि इलेक्शन लड़ रहे थे इसीलिए इतने इतने सालों से कभी इस तरह का जिक्र नहीं हुआ, इस तरह की कोई का, कोई बात ऐसे कही नहीं गई है। बट जैसे election, I think we were mentally prepared, we knew that आ, कुछ तो गड़बड़ होने वाला है, पर आ, किस लेवल पे गड़बड़ होगा वो समझ में नहीं आई थी, तो अब पता चल रहा है।
तो फिल्मों में जहाँ कम कपड़े पहने थे वो भी इलेक्शन के एक पोस्टर पर लगा दिए।
सर क्या फ़र्क पड़ता है, फिल्मों में कम कपड़े पहने थे, आज फिल्मों में इतना सराहा गया, प्यार किया है, लोग जानते हैं, तभी तो आज हम इस जगह पहुंचे हैं। अगर ऑडियंस उस टाइम सपोर्ट नहीं करते तो आज इस जगह, ये जो यहाँ बैठे हैं सर, इतना बड़ा सम्मान, बहुत बड़ी सम्मान की बात है हमारे लिए, आज हम यहाँ तक पहुँच ही नहीं पाते। तो लोगों ने ही हमें यहाँ तक पहुँचाया है, तो उनसे क्या शिकायत करूँ। और
नहीं तो इलेक्शन दौरान ये नहीं लगा कि ये कहाँ फंस गए आके?
ना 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 सर, एक बार के लिए अगर लगता था कि थोड़ा कि क्या ये बंद हो सकता है, फिर समझ में आ गया कि नहीं, लोग ऐसे ही करते हैं, मज़ा आता है उनको, शायद इसलिए करते होंगे, तो खुश रहें, आबाद रहें।
नहीं, वो लोग कहते हैं मज़ा नुसरत और मिमी को भी आता है। गणेश चतुर्थी के दिन आपने शॉर्ट्स पहन के गणेश जी के साथ,
Sir, I was a rebel since I was a child and I will always be that one and I love doing that. So भगवान ने, मैं जब बाली गई थी वो मूर्ति के सामने मेरे डैडी ने मेरी पिक्चर खींची थी, तो आ, मैंने गणेश चतुर्थी के टाइम में लगाया वो, और मुझे लगता है भगवान अंदर होता है, भगवान दिल में होता है और भगवान हमेशा आपके साथ होता है। मैंने कहाँ क्या पहन के कब किस रूप में पिक्चर खिंचाया, I don't think that matters sir.
आप जो रेबल हैं आप ज़रूर छेड़छाड़ करती रहते लोगों से, तभी इतना ज़्यादा रिएक्ट करते हैं।
जी नहीं सर, मैं लोगों से छेड़छाड़ नहीं कर, करती, मैं स्टीरियोटाइप्स ब्रेक करने में बिलीव करती हूँ।
ये अपने वीडियोस, और आपको भी मज़ा आएगा देख करके, टिकटॉक
ये बहुत पहले की वीडियोस है।
वो बना के कैसे चलते हैं ये ज़रा मैं सबको दिखाना। तो ये किसके आइडियाज़ होते हैं?
सर हमारे जो वीडियोस है वो हम बहुत बढ़िया वीडियो बनाती है। आई आई तो लाइक टिकटॉक।
देखिए हमने कैसे अच्छे वीडियो बनाते हैं। और ये भी मुझे दर्शकों ने बताया कि आप गाती भी बहुत अच्छा हैं।
नहीं सर, ये ये गलत सर एंगल, ये यहाँ पे मैं सर बाथरूम में ही गाई हूँ नॉर्मली तो। और
मैंने कॉन्सर्ट में आपके गाने देखे हैं।
सर वो वो क्या होता है ना, वो करना पड़ता है सर, वो, वो ऑडियंस की डिमांड होती है। और सर
अगर यहाँ ऑडियंस की डिमांड हो तो
আগুনের পরশমণি ছোঁয়াও প্রাণে, এই জীবন পূর্ণ করো, এই জীবন পূর্ণ করো, এই জীবন পূর্ণ করো। Thank you so much. And
Mimi गाती हैं
Mimi बहुत बढ़िया गाती है, बहुत बढ़िया गाती है।
तो फिर
मिमी ने प्लेबैक भी किया अपने फिल्म में।
नुसरत ने बताया कि मिमी भी बहुत अच्छा गाती हैं, तो फिर।
हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार। Thank you.